किसी बच्चे के लिए वक्त की रप्तार अगर कई गुना बढ़ जाए और बच्पन में बुढ़ हापा उसे जक्र ले तो ना सिर्फ उस पर बलके उसके करीबियों पर क्या वित्य होगी ये अनुमान भी लगाना मुस्किल है ओधर प्रदेश की स्रावस्ति जिले की धिलॉला का रहने वाला ये ठकुरा है जो कि प्राजेरिया रूख से ग्रिस्त है इस नाम को सायद ही फैले कभी आपने शुना होगा प्राजेरिया रूख एक ऐसा रूख है जिसमें कम उम्र के बच्चों में बुढ़ापे जैसे लच्छन दिखने लगते हैं इस बीमारी से पेड़ित बच्चे आमतोर पर 17 साल से ज्यादा नहीं जी पाती हैं ये अत्यांत दुरलव बीमारी है इसे हजगिशन गिलफोर्ट प्राजेरिया सिंड्रोम या हजगिशन गिलफोर्ट सिंड्रोम भी कहा जाता है नाम थोड़ा बड़ा है लेकिन बीमारी उससे भी ज्यादा खतरना अगर आपने पाफ फिल्म देखी होगी तो आप जरूर जानते होंगे जिसमें अमताब बच्चन ने प्राजेरिया रूख से ग्रिस्त बच्चे का रोल किया था इविमारी पाफ फिल्म के बाद से ज्यादा चर्चा में आई थी इस पहले ग्रिस्त बच्चा आम बच्चो के मुकालबे तीन गुना तेजी से बुढ़ाबे की और बढ़ता है सरीर ढिला पड़ जाता है बच्चे के स्किन का रंग पीला पड़ जाता है और इसकिन काफी पतली हो जाती है सरीर मोटे तौर पर हड्डियां इसकिन ही बाकी रह जाती है सिर सरीर से अनुपात में काफी बड़ा हो जाता है बाल उड़ जाते हैं मुह के अंदर कई गुना दाँच ज्यादा आ जाते हैं ये विमारी ऐसी विमारी है जो 80 लाख लोगों में कहीं एक दो लोगों में मिलती है Bureau Report, Neo Times अगर ये वीडियो आप YouTube पर देख रहे हैं तो हमें सबस्क्राइब करना मत भूलिएगा